हेलो दोस्तों, welcome to Knowledge Guruji. इस वीडियो में दोस्तों हम लोग सीखेंगे PROFIT AND LOSS के पार्ट फोर से कुछ क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व करने का तरीका। तो चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन दोस्तों है, एक व्यक्ति ने दो घड़ियां पंद्रह सौ रुपये में खरीदकर एक को बारह परसेंट लाभ पर, दूसरे को अठारह परसेंट लाभ पर बेचा, जिससे उसे कुल पंद्रह परसेंट का लाभ हुआ। तो घड़ियों का अलग अलग क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को दोस्तों हम लोग सॉल्व करने के लिए हम लोग एलिगेशन का एलिगेशन का जो ट्रिक होती है उसको लगाएंगे। आपको एलिगेशन का तरीका पता होगा कि ए एक वस्तु है, एक बी है, बीच में जो टोटल आता है उसको मान लिया हम लोगों ने ओ। तो ए वाली जो वस्तु होती है दोस्तों वो हमारी कम होती है, लेस में होती है, और जो बी में होती है वो ज़्यादा होती है, मतलब हाई में होती है। और जो अब फिर जो नीचे जो संख्याएं आती है उनका अंतर हो जाता है, मतलब ए से ओ घटाएंगे तो वो आ जाएगा, और बी से ओ घटाएंगे और वो आ जाएगा। यहाँ पर बड़ी संख्या होगी, सॉरी यहाँ पर छोटी संख्या होगी और यहाँ पर बड़ी संख्या होगी। तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। दो घड़ियाँ हैं दोस्तों, तो इसमें टोटल कितना लाभ हो रहा है उसको हम लोग बीच में रख लेंगे, पंद्रह परसेंट को बीच में लिख लेंगे। और इधर मैंने बताया था छोटा आएगा तो बारह परसेंट इधर आ जाएगा और अठारह परसेंट इधर आ जाएगा। अब इन दोनों को मैंने बताया था कि घटा लीजिए, अठारह में से पंद्रह गए थ्री और बारह में से पंद्रह गए, सॉरी अब बड़े से घटाएंगे छोटे से, तो पंद्रह में से बारह गए तो थ्री, तो थ्री अनुपात थ्री का रेशियो आ गया दोस्तों। तो इसको हम लोग काट लेंगे तो अनुपात आ जाए ए अनुपात ए अनुपात बी का मान लेंगे हम लोग, तो कितना आ गया वन अनुपात वन। तो एक व्यक्ति ने दो घड़ियाँ, एक एक घड़ी ए मान ली, एक बी घड़ी मान ली, तो इन्होंने पंद्रह सौ रुपये में खरीद कर इसको बेच दिया। तो घड़ियों का अलग अलग क्रय मूल्य ज्ञात करना है, तो खरीद कर तो सी पी हमारा दिया हुआ है पंद्रह सौ, तो इसका हम लोगों को क्रय मूल्य अलग अलग घड़ियों का निकालना है। तो पहली घड़ी का हम लोग निकाल लेंगे दोस्तों ए का, तो ए का ये जो आ रहा है उसको हम लोग ऊपर लिखेंगे वन बटे इन दोनों का योग, तो टोटल टू आ गया, और इंटू जो क्रय मूल्य दिया है पंद्रह सौ वो ऊपर लिख देंगे, इसे काटेंगे तो सत्ते चौदह दो पंजे दस, सात सौ पचास पहली घड़ी का मूल्य आ गया। इसी प्रकार हम लोग दोस्तों बी का निकाल लेंगे, बी का कितना है एक बटे टू इंटू पंद्रह सौ, इसका भी सात सौ पचास। I hope आपको समझ में आ गया होगा, सात सौ पचास सात सौ पचास कितना हो गया पंद्रह सौ टोटल आ गया दोस्तों। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए कुछ और क्वेश्चन करते हैं जिससे कि आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, मोहन ने अठारह हज़ार रुपये में दो पुराने स्कूटर खरीदे, एक को पच्चीस परसेंट लाभ पर दूसरे को बीस परसेंट हानि पर बेचने से उसे कुल मिलाकर ना तो कोई लाभ होता है ना कोई हानि। स्कूटरों के अलग अलग क्रय मूल्य बताइए। तो ना कोई लाभ हो रहा तो ना कोई हानि, तो इधर हम लोग जीरो रख लेंगे टोटल।
तो एलिगेशन में एक एक चीज़ होती है कि इधर हाईएस्ट होगा तो इधर लोवेस्ट होगा, अगर इधर वाली संख्या लोवेस्ट है तो इधर वाली हाईएस्ट होगी। तो दोनों में से आप किधर भी हाईएस्ट या लोवेस्ट कर सकते हैं। तो इधर ट्वेंटी फाइव परसेंट गेन हो रहा है, इधर माइनस लगा दें ट्वेंटी, तो क्योंकि हानि हो रही है। अब इससे से माइनस करेंगे तो इधर ट्वेंटी और इधर ट्वेंटी फाइव, ये रेशियो हमारा आ गया दो पुराने स्कूटरों का। इसे पाँच से डिवाइड करेंगे तो चार अनुपात पाँच का आ जाएगा दोस्तों। तो आपका रेशियो हो गया पहले और दूसरे स्कूटर में, तो उसका हम लोग सीपी निकाल लेंगे। पहले का निकाले, मान लिया ए का निकालेंगे हम लोग, एक एक का रेशियो कितना है चार, चार बटे और दोनों को ऐड कर देंगे, चार बटे नौ इंटू सीपी कितना दिया हुआ है अठारह हज़ार, इसको काट देंगे तो आठ हज़ार हमारा आ गया पहले स्कूटर का मूल्य। फिर इसी प्रकार बी का निकाल लेंगे, हम लोगों ने बी मान लिया तो बी कितना है पाँच, टोटल कितना है नौ इंटू अठारह हज़ार, ये आ गया दो हज़ार, ये आ गया दस हज़ार। दूसरे स्कूटर का मूल्य जो आएगा दस हज़ार। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा दोस्तों। मैं अगले जो मैं इसका एलिगेशन का पूरा चैप्टर का मैं वीडियो बनाकर आपको दूंगा और इसके पूरे कॉन्सेप्ट को समझाऊंगा, जिससे कि आपको कोई कठिनाई नहीं होगी एलिगेशन को सॉल्व करने में। तो चलिए दोस्तों कुछ और क्वेश्चन करते हैं जिससे कि आपको थोड़ी हेल्प मिल सके कुछ उन क्वेश्चनों को सॉल्व करने में। तो दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, एक दुकानदार क्रय मूल्य पर ही अपना सामान बेचने का दावा करता है, परंतु एक किलोग्राम के स्थान पर वह 950 ग्राम ही तौलता है, बताइए उसे कितने परसेंट का लाभ हुआ। तो परसेंटेज ऑफ लाभ या लॉस या प्रॉफिट हम लोग निकालते हैं सीपी से। तो इसमें हमने सब हम लोगों को सबसे पहले सीपी निकालना पड़ेगा। तो वो कह रहा है कि एक किलोग्राम के स्थान पर 950 ग्राम ही तौलता है, तो हम लोग मान लेंगे इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सब दोस्तों एक के जी कितना होता है एक हज़ार ग्राम, तो इनमें एक ग्राम हम लोग मान लेंगे एक रुपया, और तो एक हज़ार ग्राम कितना हो जाएगा दोस्तों एक हज़ार रुपये। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। और एक के जी के स्थान पर वो 900 ग्राम ही तौलता है, मतलब वो धर तो रहा है एक के जी का, एक के जी का ही तौल रहा है, पर उसने अपनी मशीन में गड़बड़ कर दिया तो वो 950 ही ग्राम दे रहा है। रुपए तो वो जैसे जिसे जिस कस्टमर को वो बेच रहा है वो रुपए तो एक किलोग्राम के दे रहा है, बट वो 950 ग्राम ही मशीन दिखा रहा है, तो उसने 950 ग्राम ही खरीदा होगा, तो ये हमारा सीपी हो जाएगा। आई होप आपको समझ में आया होगा। तो सीपी इक्वल टू कितना हो गया 950, और बेच कितना रहा है 1000 ग्राम पे, तो एसपी हो जाएगा 1000 ग्राम।
या एक हज़ार रुपये, कुछ भी कह सकते हैं। तो इन दोनों का जो अंतर आएगा वो हमारा प्रॉफिट हो जाएगा। तो एक हज़ार में हम लोग नौ सौ पचास घटा देंगे तो पचास रुपये आ जाएगा दोस्तों। तो परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट निकालना पड़ेगा। तो परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट हम लोग किससे निकालते हैं, सीपी से। तो जो अंतर है उसको ऊपर लिख लेंगे और जो सीपी कितना है नौ सौ पचास इंटू हंड्रेड, ये ये काटेंगे। अब इसको काटेंगे, पाँच एकम पाँच, पाँच नम पैंतालीस, पाँच दूनी दस, तो हंड्रेड बटे नौ। अगर इस टाइप ये भी दिया तो आप इसको भी टिक कर सकते हैं। इसको और अगर करना चाहें हल तो पाँच सही पाँच बटे नौ परसेंट ये आप टिक कर सकते हैं। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं जिससे कि आपका डाउट जो है पूरा पूरा क्लियर हो जाएगा। चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके बताइए कि आपको इसमें क्या अच्छा लगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें अगर आपको पसंद आए। अगले वीडियो में कुछ और नई ट्रिक लाऊंगा जिससे कि आपको क्वेश्चन सॉल्व करने में कुछ ना कुछ मदद जरूर मिलेगी। तो चलिए दोस्तों हम लोग अब मिलते हैं अगले वीडियो में।